तिवारी जी, इस देश में दिक्कत मालूम क्या है? दिक्कत यह है कि जो लोग ये कहते हैं कि गरीब की लड़ाई लड़ रहे हैं हम, उनको आप अपने घर बुलाओ, बच्चे के जन्मदिन में, सत्यनारायण कथा में, किसी भी अवसर पर, क्या वो एयर इंडिया से नहीं आएंगे, बस और ट्रेन से नहीं आएंगे, कार से नहीं आएंगे, अपना जहाज लेके आएंगे पूरा, खाली अकेले। क्या तिवारी जी समझ रहे ना आप? फिर वो कहते हैं कि हमारी चिंता गरीब है, क्यों? इसीलिए हम अपने विमान से चलते हैं। प्रेमनारायण जी समझ रहे ना मसला क्या है? ये बड़ा खतरनाक मसला है। क्या आप गमी में जाओ तो जहाज अपना ले जाओगे, शादी में जाओ तो अपना जहाज ले जाओ। आप लोगों ने सर्विस फ्लाइट में चलना बंद कर दिया गरीबों की चिंता में। इतनी ज्यादा चिंता कर रहे हो गरीब की, यही तो मुश्किल है। गरीब कह रहा बाप रे बाप हमें छोड़ो भैया। दूसरी बात मैं कहूं, बड़ा शोर होता है, ये शब्द कहना बड़ा आसान है, कैपिटलिज्म, पूंजीपतियों की सरकार। मैं कहता हूं सौ करोड़ रुपया वाला भी जोड़ दो पूंजीपति में, क्या गिनती निकाल लो कितनी है देश में, वो सब मिलके किसी एक को वोट दे दें और छत पे खड़े होकर उसके लिए नारा लगाएं तो क्या उखाड़ लेंगे? एक लोकसभा की सीट नहीं जीतती। वोट तो ननकू और रज्जाक का ही सत्ता तय करता है ना। फिर उनके जनादेश को आप उधर कैसे ठेल देंगे? ये पूंजीपतियों की सरकार। अच्छा जी, कितने पूंजीपति हैं देश में, वो सरकार बना सकते हैं? नगर पालिका का मेयर तो चुनवा दो पहले उनसे मिलके। नहीं फराज अब नहीं आएंगे भाई, फराज भाई ना, सॉरी, ठीक। और अभी एक बात पूछ दूंगा, सबको थोड़ा कड़वा लगेगा, लेकिन बात दिल से कह रहा हूं प्रेम नारायण बाबू। क्या मैंने पैंतीस साल में जिसका पांव में फट बिवाई फटी हो और चप्पल हवाई हो, टूटी हो, उसमें टांका लगा हो, क्या, और मैली कुचेली धोती पहने हो, किसी बड़े नेता के यहां जो लोग पार्टियां चलाते हैं उनके यहां अंदर बैठा नहीं देखा। वो जनता दर्शन में मिला, ठीक। अंदर कौन मिले? जिनकी आप टीवी पे आलोचना करते हो, पूंजीपति, वो हमको अंदर मिले। टेलीफोन करिएगा, मैं नाम के साथ घटनाएं बता दूंगा। क्या उनके लिए सब दरवाजे खुल गए। क्या ननकू पांच घंटे दरवाजे पर खड़ा रहा, सिक्योरिटी ने दरवाजे के झांकने तक की अनुमति नहीं दी।
फला साहब आए साढ़े चार करोड़ की गाड़ी से, खट से अंदर और सट से अंदर बड़े साहब के पास। यही, ये क्या सच नहीं है प्रेम नारायण भाई? आप भी जानते हो, हम भी जानते हैं। नहीं, उसी गांव में आप रहते, उसी गांव में हम रहते, देश अलग थोड़ी ना है हमारा आपका। सच्चाई यही है, फराज बाबू भी जानते हैं। अब यहां वो बोलेंगे नहीं, ठीक है, इसमें बहस में उलझिएगा तो पर मैं नाम लेके बोलूंगा तो पर ठीक नहीं, सबसे रिश्ता खराब करा देंगे आप लोग। लेकिन सच्चाई है। मुझे बता दीजिए ना, अंदर वाले खाने, अंदर वाली बैठक में गरीब को गए कितने दशक बीत गए भारत में। तिवारी जी गलत तो नहीं कह रहा? गरीब की हैसियत जनता दर्शन तक है। ऑटो की तरह निजी विमान से टहल टहलने वाले नेता कह रहे हम ये सर, सरकार अमीर बना रहे हैं और हम गरीब के लिए लड़ रहे हैं। गजब कर रहे हो भाई। मैं कह रहा हूं ये क्लब बना लो सारे अमीरों का और उनसे वोट करा लो। पांच गांव के प्रधान तक नहीं चुने जाएंगे उनके वोट से, वो भारत का मुकद्दर तय कर देंगे। इसीलिए जनता आप पे बात भरोसा नहीं करती। दूसरी बात मैं कहता हूं, कांग्रेस क्या करी, भाजपा क्या करी, छोड़ो ना हरिश्चंद्र ये ना हरिश्चंद्र वो। प्रेम नारायण जी गलत तो नहीं कह रहा, मेरा तराजू बराबर है। आपने कहा ननकू भूखा है, इनने कहा ननकू रसमलाई खा रहा। मैं तो ननकू से पूछूंगा कि तुमको क्या मिल रहा है, नहीं ना आपकी मानूंगा ना इनकी मानूंगा। और अगर ननकू संतुष्ट नहीं होगा तो वोट नहीं देगा। ये जो बात कांग्रेस ने कही ये गलत बात है, ये भारत के संस्कृति और भारत की तासीर के विरुद्ध बात है, अपमानजनक बात है कि गरीब है लेकिन कथा करा लेगा। ये पछी ऐसी बातें मत बोलिए। गरीब है तो कथा नहीं कराएगा। इन्हीं से कांग्रेस का बंटाढार हो जाता है इसी तरह की बातों से। क्यों? गरीब है तो रोजा नहीं रखेगा, ऐसी बात मत बोलिए भाई। और गारंटी किसी की हो, अल्टीमेटली वो कसौटी पर तो जनता की कसी जाएगी। और अगर जनता का जनादेश उसकी व्याख्या नहीं हो सकती, गारंटी का रिपोर्ट कार्ड नहीं हो सकता, तो क्या हम लोगों की टीवी में की हुई बहस को प्रमाण मान लें? ऐसी मूर्खता मैं तो नहीं कर सकता, आप लोगों की मैं जानता नहीं। मैंने जो कह दिया वो भारत का मन ऐसी गलतफहमी में नहीं पाल सकता। हाँ, मैं कौन होता हूं?
विद्वानों ने क्या कह दिया? नहीं, सारे विद्वान जोड़ लो तब भी कितने हुए। ये देश सामान्य जन का देश है ना। और तिवारी जी, एक बात बार बार कही जाती है, आपने भी उस पर जोर दिया कि पहुंचाना बहुत जरूरी है। उस बात को सम्मान रख देते हुए मैं एक बात कहता हूं, नई बात है। मेरे गांव में अस्पताल बना, ये हम सोशल मीडिया से जानेंगे, किसी पार्टी की बैठक से जानेंगे, रैली से जानेंगे, हमारी आंखें फूट गई, हमें नहीं दिखाई दे रहा कि अस्पताल बन गया। बाद में आप कहोगे नहीं नहीं हम तो पहुंचा नहीं पाए, अस्पताल तो बनवा। अरे अस्पताल बना लोगों को दिखाई नहीं देगा। तिवारी जी, मैं इसी थेतरई के खिलाफ हूं, इसीलिए लोग बुरा मान जाते हैं। सड़क बनी, फराज किदवई बताएंगे तो जानेंगे सड़क बनी, या अवधेश बताएंगे तो जानेंगे। अब बोले अभी राहुल जी ने तो बताया नहीं, कैसे जान ले सड़क। अरे हम सड़क पर चल रहे हैं, हमको नहीं पता सड़क बन गई। बोले नहीं अंग्रेजी के शब्दों में जो सर्वे हुए उनमें नहीं आई अभी सड़क। अरे चूल्हे में डालो अंग्रेजी के आंकड़े। कायमगंज में सड़क बन गई तो कायमगंज वालों को नहीं पता, ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के सर्वे आके बताएंगे। अब वोट तो वही देते ना, प्रेम नारायण बाबू गलत तो नहीं कहा। मुझे तो आप लोगों की बौद्धिकता पर हैरानी होती है, जो इंदिरा गांधी की पार्टी रही हो, नेहरू की पार्टी रही हो, उनसे ज्यादा वो देश देश क्या चाहता है वो देश की नब्ज समझते थे। क्या आप नब्ज तो भूल पकड़ ही नहीं पा रहे और इधर उधर भटक रहे हो, करे ये भी गलत हो गया वो भी गलत हो गया। अरे भाई मुझे पता है ना। अब समाजवादी पार्टी अगर ये कह दे कि भाई हम अपने को ये कैसे मान ले जनता ने हमको अस्वीकार कर दिया, हम तो बैलेट वाला जो वो पोस्टल बैलेट है उसको ही अपने उसमें रखेंगे। जी ये वैसी ही बात है, ये कह के बात समाप्त कर दूंगा फराज भाई। जैसे जब हम लोग स्कूल में पढ़ते थे तो सारे हिंदी अंग्रेजी संस्कृत सब में नंबर आते थे। अवधेश बाबू सुन लो, पता लगा कोई लड़का सब में फेल है, हिंदी में अंग्रेजी में ओ भूगोल में सब में, लेकिन कपड़ा साफ पहनने वाले के दस नंबर अलग से हैं, उसमें दस में दस है। वो कह रहा हमें अगली कक्षा में भेजो, हमने कपड़ा साफ पहने दस में दस मिले। नहीं भेजेंगे ना।
कपड़ा साफ पहनी ठीक बात है, उसके दस में दस दे दिए, लेकिन उससे क्लास प्रमोट नहीं करेंगे ना। वो तो हिंदी अंग्रेजी में जब नंबर आएंगे तब क्लास प्रमोट करेंगे। समाजवादी पार्टी वही कह रही है कि ड्रेस वाले जो दस नंबर हैं नौ सौ नब्बे में हम फेल हैं, कोई दिक्कत नहीं, वो तो दस में जो हम आए दस लाए हैं उनका तो कुछ दो, तीन सौ सीटें लिख के दो हमको। किसी बात कर रहे हैं। इस देश का नौजवान जो इतना अवेयर है, जब वो ये तर्क सुनेगा कि सपा इसलिए तीन सौ सीटें मांग रही है कि उसको पचहत्तर हजार बैलेट, पोस्टल बैलेट मिले थे पच्चीस करोड़ के उत्तर प्रदेश में, तो वो क्या सोचेगा मित्र? हंसेगा या रोएगा? नहीं, ना हंसेगा ना रोएगा, गुस्सा आएगा उसको। ननकू को ना भाजपा को कुछ बताने की जरूरत है, रज्जाक को, ना कांग्रेस को। रज्जाक के पेट में भोजन है, ननकू के पेट में भोजन है, ये ननकू और रज्जाक से बेहतर कौन बताएगा? ना Rahul Gandhi ना जेपी नड्डा। और भोजन होगा तो जिसने भोजन दिया उसको वोट देगा, नहीं होगा तो जो भोजन देने की वादा करेगा उसको वोट देगा। It's so simple Tiwari ji, इससे ज्यादा तो सिंपल कुछ नहीं हो सकता। आप दो लोगों के घर गए, एक के घर गए उनने आपको लड्डू पेड़ा खिलाया, दूसरे घर गए उनने पानी को भी नहीं पूछा। स्वाभाविक है आप उस किसको वोट करेंगे? इसमें क्या कन्विंसिंग है? बहत्तर हजार वाला गिमिक छोटा नहीं था मित्र। प्रेम नारायण जी, बहत्तर हजार रुपया बहुत होता है साल में भारत के आम आदमी के लिए, छह हजार रुपया महीना, फिर वोट नहीं मिला तो क्या सात लाख रुपया साल का अनाउंसमेंट करेंगे तब वोट मिलेगा? और ये छह हजार रुपया साल पे वोट ले गए। ये सोचिए ऐसा कैसे हो गया। इसको ये मत कहिए कि हम अपनी बात पहुंचा नहीं पाए, नहीं, ये मूल समस्या से भागने वाली बात है कि हम अपनी बात पहुंचा नहीं पाए। ऐसा नहीं है मित्र, आज के दौर में सबकी बात पहुंच रही है, किसकी नहीं पहुंच रही? और जिसकी नहीं पहुंच रही उसकी मोबाइल में पहुंची जा रही देश भर के पास। नहीं प्रेम नारायण जी, अभी कोई चटपटा वीडियो डाल दो, क्या कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक पूरा देश देख लेता है कि नहीं? प्रेम नारायण जी देख लेता है ना? तिवारी जी देख लेता है ना, बिना अंग्रेजी हिंदी के, बिना हार्वर्ड कैम्ब्रिज के सहयोग के? नहीं।
बहत्तर हजार रुपया मिलेगा, नहीं जान पाया देश। वजह क्या है, उस मूल बिंदु को देखिए, नाभि स्थान को देखिए। हम क्यों कक्षा में उत्तीर्ण नहीं हुए, इसकी समीक्षा तो बच्चे को भी करनी चाहिए और बच्चे के माता-पिता को भी करनी चाहिए। टीचर को दोष देने से, क्लास में पंखा आवाज करता है ये कहने से काम नहीं चलेगा। बच्चा असफल क्यों हुआ, इसकी ईमानदार समीक्षा करिए। धन्यवाद।